हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
करोड़ों खाकर नीरव माल्या फरार हैं और किसानों को मिली मार है, मोदी सरकार के बागों में बहार है। मोदी सरकार बनने से पहले प्रधानमंत्री मोदी ने किसानों को खूब मीठे मीठे ख्वाब दिखाए। किसान भी बड़ी उम्मीदों के साथ सरकार की तरफ टकटकी लगाए बैठे थे कि सरकार कुछ अच्छा करेगी। वक्त बीतता गया और पीएम मोदी अपने वायदों पर मुकरते गए। अगर किसानों की भाषा में कहें तो धोखेबाजी करते गए और किसानों को उनकी फसल का सही दाम दिलवाने में नाकाम रहे। सरकार बनते ही सबसे पहले कई कर्जदार कारोबारी देश से फरार होने लगे, मगर किसानों पर कर्ज चढ़ जाने से कभी बैंकों उनकी जमीन ले लेता तो कभी ट्रैक्टर। मगर मजाल है कि शराब कारोबारी विजय माल्या को कोई हाथ लगा देता। ऐसा नहीं हुआ और वो विदेशी में ऐश करता रहा और खुद सरकार पर गंभीर आरोप लगाता रहा। देश के लोगों को तब भी भरोसा था कि मोदी सरकार जरूर किसानों के लिए कुछ करेगी, मगर ताजुब करने वाली घटना तब हुई जब हीरा व्यापारी नीरव मोदी के साथ खुद पीएम मोदी एक फोटो में नजर आए, मगर किसानों की कर्ज माफी तब भी नहीं हुई। मोदी सरकार ने अपने घोषणा पत्र में कहा था कि वो किसानों को उनकी फसलों का उचित दाम दिलाएंगे, हर कोशिश करेंगे, वो सरकार में आएंगे। मगर सरकार के चार बरस बीतने के बाद ना किसानों को राहत मिली और ना ही आम जनता को अपने प्रधानमंत्री से वो सब कुछ ना मिल सका जिसकी उम्मीद लगाए वो बैठी थी। क्या मोदी सरकार अब भी किसानों को मारकर ये साबित करने में जुटी हुई है कि मोदी राज में बागों में बहार है? गांधी जयंती के दिन भी किसानों पर गोलियां चलवा कर मोदी ने साबित कर दिया ये गोडसे के लोग हैं। 2 अक्टूबर 2018 महात्मा गांधी की 150वीं जयंती, 2 अक्टूबर 2018 लाल बहादुर शास्त्री की 115वीं जयंती, 2 अक्टूबर 2018 मोदी सरकार द्वारा किसानों पर वाटर कैनन और आंसू गैस के गोले चलवाना। जी हां, आज हम मोदी सरकार ने किसान क्रांति यात्रा में शामिल निहत्थे किसान के साथ जमकर हिंसा की, आज हम उसी की बात कर रहे हैं। अपनी मांगों को पूरी करवाने के लिए हरिद्वार से चला हजारों किसानों का काफिला सोमवार को दिल्ली की सरहद पर पहुंचा। भारतीय किसान यूनियन की अगुवाई इस किसान रैली को मोदी सरकार ने दिल्ली बॉर्डर पर रोक लिया। मंगलवार को जब किसानों ने दिल्ली में घुसने की कोशिश की तब पुलिस ने वाटर कैनन और आंसू गैस के गोले चलवाए।
देश के अन्नदाता को सड़क पर लहूलुहान किया गया। अहिंसा का पाठ पढ़ाने वाले गांधी जयंती की 150वीं पर किसान के साथ हुई बर्बरता को समझा गया है। किसानों के प्रदर्शन में ज्यादातर बूढ़े और अधेड़ उम्र की महिलाएँ और पुरुष होते हैं। वे कोई हुड़दंगई भीड़ में नहीं होते हैं, फिर उनके साथ हिंसा क्यों की गई? क्या दिल्ली की सत्ता को निहत्थे बुजुर्गों से खतरा है? हो भी सकता है, क्योंकि भारत में वो दक्षिणपंथी शक्तियाँ भी हैं जिन्हें गांधी जैसे निहत्थे बुजुर्ग से खतरा था। नाथूराम गोडसे जिसने किस गांधी की हत्या की, उसका संबंध आरएसएस से रहा। देश में जो सरकार है उसके नेताओं के संबंध भी आरएसएस से हैं। तो क्या गांधी जयंती पर किसानों पर गोलियाँ चलाकर मोदी ने साबित कर दिया देश में गोडसेवाद का उदय हो चुका है? दरअसल ये बातें किसान और ने ही मेहनतकश किसानों ने बोली है। सुबह से चल रहे संघर्ष के दौरान किसानों की आवाज बने बोलता हिंदुस्तान से बात कर हुए अधेड़ उम्र किसान बोल पड़े, आज गांधी जयंती पर हम पर लाठियाँ बरसाई गईं। ये गांधी नहीं, गोडसे को मानने वाले लोग हैं। मुबारक हो हिंदुस्तान, मोदी राज में जय जवान जय किसान का नारा मर किसान मारे जवान हो गया है। देश भर में परेशान हाल किसान ने आखिरकार आज देश की राजधानी दिल्ली में मोदी सरकार के खिलाफ आवाज बुलंद करने की ठान ली है, मगर उससे पहले ही उन्हें दिल्ली यूपी बॉर्डर पर रोक दिया गया, जिसके बाद नाराज किसानों ने पुलिस का विरोध किया। इसका नतीजा हुआ यह कि पुलिस ने किसानों पर लाठियाँ बरसाई और आँसू गैस के गोले भी दागे। वहीं किसान जो हर रोज मारा जा रहा है, रोज मोदी और योगी की सरकार पर भरोसा करते करते थक चुका है। जिस देश में सबसे ज्यादा आबादी किसानों की हो, उसी देश में किसानों की मांग नहीं मानी जा रही है। जय जवान जय किसान कहने वाले देश में आज किसानों पर लाठियाँ खा क्यों रहे हैं? क्योंकि उनसे केंद्र और राज्य की सत्ता में बड़े भरोसे से बीजेपी बैठाया था, जिसने किसान की आवाज बनने का दावा किया था। मगर सत्ता मिल जाने के बाद मौजूदा सरकार भी पिछले सरकारों ने ज्यादा क्रूर नजर आ रही है। वो उन पर लाठियाँ, आँसू गैस के गोले दागने के पीछे नहीं हट रही है। खून से लथपथ किसान, कर्जों से दबे किसान और सरकारी वादों पर भरोसा करते करते थक जाने वाले किसान जो अब सरकार से कह रहे हैं कि हमारी मांगों को पूरा करो वरना कुर्सी से उतर जाओ। बीजेपी ने कई दावे किए कि उनके किसानों की मदद की, मगर जमीन पर कोई भी किसान ये मानने को तैयार नहीं था कि उसकी मदद कोई मोदी सरकार ने की है। कई लोगों ने कहा कर्ज माफी तो दूर की बात है, राज्य की योगी सरकार ने तो हमारे लिए बिजली महँगी कर दी और डीजल आए दिन महँगे होने से खेती करने में दिक्कत आ रही है।
आज किसान पर लाठियाँ और गोलियाँ बरसते देख यही कहा जा सकता है कि बीजेपी सरकार ने देश के प्रथम प्रधानमंत्री नेहरू के बाद लाल बहादुर शास्त्री के दिए नारों को बदलने में लग गई है। गौरतलब हो कि किसान दिल्ली मार्च में लिए 23 दिसंबर को हरिद्वार से चले गए थे, जो सोमवार को गाजियाबाद में दिल्ली की सरहद तक पहुँच गए। जब किसान बॉर्डर पर पहुँचे तो पुलिस ने उन्हें रोक लिया। आज सुबह जब किसान ने पुलिस बैरिकेडिंग को पार करने की कोशिश की तो पुलिस ने उन पर लाठियाँ भाजनी शुरू कर दी। पुलिस ने प्रदर्शन कर रहे किसानों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा। पुलिस की इस कार्रवाई में कई किसान घायल हो गए। किसानों पर लाठी चार्ज से भड़के कुमार विश्वास बोले, जिस पर किसान का रक्त गिरे वो शासक नाकार है। मोदी सरकार से नाराज दिल्ली मार्च में निकले किसानों के गाजीपुर बॉर्डर पर रोक दिया गया। भारी मात्रा में तैनात पुलिस बल ने किसानों के जत्थे को रोकने के लिए उन पर जमकर लाठियाँ बरसाईं। मार्च पर निकले भूखे किसान पर पानी की बौछारों के साथ आँसू गैस के गोले भी छोड़ गए। दरअसल भारतीय किसान यूनियन के बैनर तले किसान बिजली रेट में कमी, कर्ज माफी, गन्ने की कीमतों समेत अन्य कई मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। यह किसान दिल्ली मार्च के लिए 30 सितंबर को हरिद्वार से चले थे, जो सोमवार को गाजियाबाद में दिल्ली की सरहद तक पहुँच गए। जब किसान बॉर्डर पर पहुँचे तो पुलिस ने उन्हें रोक लिया। आज सुबह जब किसानों ने पुलिस बैरिकेडिंग को पार करने की कोशिश की तो पुलिस ने उन पर लाठियाँ भाजनी शुरू कर दी। पुलिस ने प्रदर्शन कर रहे किसानों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा। पुलिस की इस कार्रवाई में कई किसान घायल हो गए। पुलिस द्वारा किसानों पर किए गए लाठीचार्ज की चौतरफा आलोचना हो रही है। विपक्ष इस मामले को लेकर लगातार मोदी सरकार पर हमलावर है। इसी फहरिस्त में अब आम आदमी पार्टी नेता और कवि कुमार विश्वास का नाम भी जुड़ गया है। उन्होंने इस मामले को लेकर अपने अंदाज में केंद्र की सत्ता पर आसीन बीजेपी की कड़ी निंदा की है। कुमार विश्वास ने ट्विटर कर पुलिस द्वारा दिल्ली मार्च पर निकले किसानों को बलपूर्वक रोके जाने की खबर को शेयर करते हुए लिखा, जो धरा पुत्र का शोषक हो वो हर शासक नाकार है, जिस पर किसान का रक्त गिरे वो राजपूत हत्यारा है। चार साल में मोदी ने एक भी वादा पूरा नहीं किया, इसलिए आज किसान सड़कों पर आंदोलन कर रहा है। अखिलेश यादव अपने मांगों को लेकर दिल्ली मार्च पर निकले किसानों के समर्थन में अब यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री एवं समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव भी उतर आए हैं। उन्होंने कहा, किसान इसलिए आंदोलन कर रहा है क्योंकि सरकार ने उनकी मांगों को नजरअंदाज कर दिया है। अखिलेश यादव ने कहा, पिछले साढ़े चार साल में केंद्र की मोदी सरकार ने किसानों के लिए वादे पूरे नहीं किए, इसलिए किसान आज आंदोलन कर रहा है। उन्होंने दावा किया कि पिछले साढ़े चार साल में देश में करीब पचास हजार किसानों की आत्महत्या हुई है, जो कि सबसे ज्यादा भाजपा शासित राज्यों में हुई है। उन्होंने क्रांति यात्रा का समर्थन करते हुए कहा कि सपा किसानों के साथ है।
बता दें कि मोदी सरकार से नाराज किसानों ने दिल्ली के लिए कूच किया था, लेकिन उन्हें दिल्ली में प्रवेश करने से रोक दिया गया। किसानों के जत्थे को रोकने के लिए भारी मात्रा में तैनात पुलिस बल ने उन पर जमकर लाठियां बरसाई। मार्च पर निकले भूखे किसानों पर पानी की बौछारें के साथ साथ आंसू गैस के भी गोले छोड़े गए। दरअसल भारतीय किसान यूनियन के बैनर तले किसान बिजली रेट में कमी, कर्ज माफी, गन्ने की कीमतों समेत कई अन्य मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। ये किसान दिल्ली मार्च के लिए तेईस सितंबर को हरिद्वार से चले थे, जो सोमवार को गाजियाबाद में दिल्ली की सरहद तक पहुंच गए। जब किसान बॉर्डर पहुंचे तो उन्होंने पुलिस ने उन्हें रोक लिया। आज सुबह जब किसान ने पुलिस बैरिकेडिंग को पार करने की कोशिश की तो पुलिस ने उन पर लाठियां भाजनी शुरू कर दी। पुलिस ने प्रदर्शन कर रहे किसानों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा। पुलिस की इस कार्रवाई में कई किसान घायल हो गए।
माइंड द न्यूज़ रूम की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।